हे गाइस, यह भारत में महाबलीपुरम है और आइए इस ना समझा सकने वाली चट्टानी संरचना पर एक नजर डालते हैं, जिसे भीम का चूल्हा कहा जाता है। स्थानीय लोगों का मानना है कि इसे एक जायंट ने बनाया था जो 12 फीट से अधिक लंबा था, और मैं आपको कुछ ठोस सबूत दिखाऊंगा कि यह वास्तव में एक जायंट द्वारा बनाया गया था। लेकिन पहले आइए देखें कि क्या यह संरचना इंसानों द्वारा बनाई जा सकती थी। इस संरचना की विशेषता यह है कि बाईं ओर की चट्टान, जिसका वजन 1700 टन है, इसे उठाकर दाईं ओर अपेक्षाकृत छोटी चट्टान पर झुका दिया गया है। पुरातत्वविद और भूवैज्ञानिक इस बात से सहमत हैं कि यह कोई प्राकृतिक संरचना नहीं है, बल्कि इसका निर्माण कम से कम 1200 साल पहले हुआ था। लेकिन प्राचीन मानव 1700 टन वजनी चट्टान को कैसे उठा सकता था? यह 47 फीट लंबा और 22 फीट चौड़ा है और आप इस कृत्रिम गुफा जैसी संरचना में से इंसानों को चलते हुए देख सकते हैं। 1700 टन विशाल 3 मिलियन पाउंड या 1.5 मिलियन किलोग्राम है। वैज्ञानिक गणना करते हैं कि एक औसत इंसान लगभग 200 पाउंड वजन उठा सकता है। इस गणित का उपयोग करते हुए 16,000 से अधिक पुरुषों को इस चट्टान के चारों ओर इसे उठाने के लिए काम करना चाहिए था। लेकिन क्या आप एक चट्टान के चारों ओर 16,000 आदमियों की कल्पना कर सकते हैं जो केवल 47 फीट लंबी है? आधुनिक दिनों में भी इतनी भारी चट्टान को उठाना बहुत कठिन होता है और केवल क्रेन जैसी जटिल मशीनरी की मदद से ही संभव हो पाता है। यहाँ तक कि आज हम जिस नियमित क्रेन का उपयोग करते हैं वह लगभग 20 टन वजन उठा सकती है और इस चट्टान को उठाने के लिए 85 क्रेनों को एक साथ काम करना होगा। कुछ इतिहासकारों का दावा है कि इस चट्टान को उठाने के लिए हाथियों का इस्तेमाल किया गया था। यह भी असंभव है क्योंकि एक हाथी 6 टन वजन को ढकेल या खींच सकता है, जिसका मतलब है कि 280 हाथियों को एक साथ 47 फीट की चट्टान के आसपास इस्तेमाल करना होगा। क्योंकि पुरातत्वविद यह नहीं बता सकते कि इसका निर्माण कैसे किया गया था। क्या इस महापाषाण निर्माण के लिए कोई अन्य स्पष्टीकरण है? और इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि स्थानीय लोग इसे भीम का चूल्हा क्यों कहते हैं। भीम को एक विशालकाय मानव के रूप में चित्रित किया गया है जो 12 फीट से अधिक लंबे थे और वे लगभग 500 ईसा पूर्व लिखे गए Mahabharata के Hindu महाकाव्य में दिखाई देते हैं। भीम बाइबल में वर्णित एक nephilim के क्लासिक विवरण में फिट बैठते हैं क्योंकि वे एक मानव मां से पैदा हुए थे और उनके पिता एक भगवान थे। स्थानीय लोगों का मानना है कि यह वह स्थान है जहां भीम नागों से मिले थे जो सरीसृप जाति के थे। इस बैठक के दौरान सरीसृप देवताओं ने उन्हें एक औषधि दी जिससे उन्हें 8000 हाथियों की ताकत मिल गई।
स्थानीय लोगों का कहना है कि इस नई अर्जित शक्ति का परीक्षण करने के लिए भीम ने इन विशाल चट्टानों को एक साथ रखा और एक अजीब अनुष्ठान किया। किंवदंती कहती है कि इन विशाल चट्टानों को एक साथ रखने के बाद उन्होंने इस चमकदार डिस्क जैसी चट्टान को अंदर रखा और आग लगा दी और इस संरचना के ऊपर उन्होंने एक बड़ी धातु की वस्तु रखी और एक प्रकार का प्रयोग किया, क्योंकि पूरा सेटअप एक प्रारंभिक खाना पकाने की विधि जैसा दिखता है, इसलिए इसे भीम के चूल्हे के रूप में जाना जाने लगा। इस संरचना की भीतरी दीवारों पर आप अभी भी कालिक के निशान देख सकते हैं, जो इस बात की पुष्टि करते हैं कि यहाँ एक बड़ी आग जलाई गई थी। क्या यह सिर्फ एक स्थानीय किंवदंती है जिसे आदिम दिमागों के एक समूह द्वारा गढ़ा गया है, या क्या भीम और सरीसृप देवताओं के बीच इस तरह की बैठक का कोई सबूत है? हिंदू महाकाव्य Mahabharata में ऐसी बैठक वास्तव में प्रलेखित है, जहां भीम सरीसृप राजा से मिलते हैं। यह भी दर्ज किया गया है कि उन्होंने एक सरीसृप टॉनिक पिया, जिससे उन्हें बहुत अधिक शारीरिक शक्ति मिली। क्या यह सिर्फ पौराणिक कथा है या वास्तव में यहाँ ऐसा हो सकता था? यदि इस तरह की बैठक वास्तव में यहाँ हुई थी, तो क्या इस बात का कोई प्रमाण है कि सरीसृप साम्राज्य भी यहाँ स्थित था? भीम के चूल्हे से लगभग 500 गज की दूरी पर भारत का सबसे बड़ा रिलीफ जमीन के नीचे नागों के उद्भव को दर्शाता है। यह इतना बड़ा है कि यह अभी भी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रिलीफ है। क्या महाबलीपुरम पर कभी देवताओं की सरीसृप जाति का शासन था? क्या इसीलिए हम प्राचीन ड्रिलिंग, एक रॉकेट और अन्य रहस्यमय संरचनाओं के प्रमाण देख सकते हैं? अगर यह सच है कि प्राचीन हिंदुओं में कभी Giants या nephilim मौजूद थे, तो क्या पुरातत्वविदों को भारत में कुछ जायंट कंकालों का पता नहीं लगना चाहिए था? आखिरकार हिंदू महाकाव्य Mahabharata कहता है कि भीम की कम से कम तीन पत्नियां थीं और उन्होंने कई बच्चों को जन्म दिया। 5 फरवरी 2013 को उड़ीसा के भुवनेश्वर में एक विशाल कंकाल की खुदाई की गई, जो साढ़े सात फीट लंबा था। पुरातत्वविदों ने इस विशाल कंकाल को जल्दी से एक गुप्त स्थान पर स्थानांतरित कर दिया और यह उल्लेखनीय खोज मीडिया में कभी प्रकाशित नहीं हुई। हालांकि पुरातत्वविदों ने गलती से मीडिया को इस विशालकाय कंकाल के बारे में बता दिया था, जब एक महीने बाद एक सामान्य आकार का कंकाल खोजा गया था। nephilim कंकालों के बारे में कई अफवाहें हैं, लेकिन यह एक वास्तविक जानकारी है जो द टेलीग्राफ नामक एक समाचार पत्र में प्रकाशित हुई थी, जिसके 10 लाख से अधिक पाठक हैं। याद रखें, एक भारतीय पुरुष की औसत ऊंचाई साढ़े पाँच फीट होती है, इसलिए साढ़े सात फीट का कंकाल एक शानदार खोज रहा होगा। तो ऐसे विशालकाय कंकाल मिलने पर भारतीय पुरातत्वविद मीडिया को क्यों नहीं बताते? अधिकारियों का कहना है कि इस तरह की सनसनीखेज खबरें तेजी से फैलती हैं और हजारों की संख्या में लोग जमा हो जाते हैं।
और लुटेरे पूरे इलाके में तोड़फोड़ करते हैं। दरअसल ऐसी घटना उत्तर प्रदेश के मेरठ में हुई थी। दिलचस्प बात यह है कि 2500 साल पुराना ग्रंथ Mahabharata कहता है कि भीम हस्तिनापुर नामक शहर में रहते थे, जो अब मेरठ ज़िले में स्थित है। 8 अगस्त 2014 को खनिकों द्वारा गलती से एक कंकाल की खोज की गई। स्थानीय लोगों का कहना है कि यह कंकाल 15 फीट से अधिक लंबा था और धातु के गहनों से ढका हुआ था और इसके सिर पर एक मुकुट था। यह बात तेज़ी से फैली कि भीम का कंकाल मिल गया है और इससे पहले कि पुलिस इस स्थल पर पहुँच पाती, लुटेरे विशाल कंकाल और गहने ले गए थे। बस कुछ टुकड़े पीछे छोड़ गए थे। क्या यह संभव है कि यह भीम या उनके वंशजों में से एक का कंकाल था? क्या यह पर्याप्त सबूत है कि जायंट सिर्फ़ पौराणिक पात्र नहीं थे, बल्कि वास्तविक थे? अगर भीम ने महाबलीपुरम में इस विशाल संरचना का निर्माण किया तो उसके बाद क्या हुआ? स्थानीय लोगों का दावा है कि भीम कुछ दिनों के लिए इधर-उधर भटकते रहे और परीक्षण किया क्या इस औषधि के प्रभाव एक चट्टान पर स्थायी हो सकते हैं और एक पद चिन्ह बनाया। अगर यह सच है तो क्या हमें यह विशालकाय पद चिन्ह महाबलीपुरम के पास कहीं मिल सकता है? आंध्र प्रदेश में लेपाक्षी नामक एक छोटे से गाँव में हम एक विशाल पदचिन्ह पा सकते हैं। क्या यह भीम के पदचिन्ह हो सकते हैं? यहाँ के स्थानीय लोगों का दावा है कि यह भीम के पदचिन्ह नहीं है, बल्कि उनके सौतेले भाई हनुमान के हैं, जो खुद एक जायंट थे। यह पदचिन्ह चार फीट से अधिक लंबा है और यदि यह वास्तविक है तो इस छाप को बनाने वाला जायंट 30 फीट से अधिक लंबा होगा। क्या कोई अन्य विशाल पदचिन्ह है जिससे स्थानीय लोग सहमत हैं कि यह भीम के पदचिन्ह है? भीम के चूल्हे से लगभग 200 मील की दूरी पर बेंगलोर के बाहरी इलाके में भीमना हिज्जे नामक एक और पदचिन्ह है। यह पदचिन्ह लगभग ढाई फीट लंबा है और यह छाप बनाने वाले जायंट की लंबाई 18 फीट से अधिक होगी। बेंगलोर के स्थानीय लोगों का मानना है कि भीम ने वास्तव में यह पदचिन्ह छोड़ा था। याद रखें, भारत के विभिन्न स्थानों से स्थानीय किंवदंतियों के उद्धरण सैकड़ों मील की दूरी पर हैं और ये लोग अलग भाषाएँ भी बोलते हैं। फिर भी ये सभी कटे हुए टुकड़े चमत्कारी रूप से फिट होते हैं और प्राचीन Hindu शास्त्रों से मेल खाते हैं। यदि एक जायंट ने वास्तव में इस विशाल महापाषाण संरचना का निर्माण किया है तो क्या दुनिया में विशालकाय संरचनाओं के अन्य उदाहरण भी नहीं होने चाहिए जिन्हें भी Giants ने बनाया हो? यहाँ इंग्लैंड में प्रसिद्ध स्टोनहेंज 2600 ईसा पूर्व के आसपास निर्मित है।
1150 ईस्वी में लिखी गई रोमन डी ब्रूट नामक पुस्तक में यह स्पष्ट रूप से प्रलेखित है कि स्टोनहेंज भी Giants द्वारा बनाया गया था। ये दोनों महापाषाण संरचनाएं हजारों मील की दूरी पर एक ही कहानी क्यों साझा करती हैं? याद रखें, इन दोनों स्थलों में भारी चट्टानों का उपयोग किया गया है, जिन्हें प्राचीन मानव द्वारा उठाना असंभव होगा। क्या प्राचीन ग्रंथ केवल पौराणिक कथाएं हैं या वे वास्तविक घटनाओं को दर्शाने वाले दस्तावेज हैं? क्या भीम असली जायंट थे जो धरती पर रहते थे? आप सब क्या सोचते हैं? कृपया अपने विचार मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मुझे इस तरह की बहुत सी दिलचस्प चीजें मिल रही हैं, इसलिए कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा।